Hello everyone, welcome to the channel. तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं उड़ान Ancient History का अपना अगला लेक्चर। आज के इस लेक्चर के ज़रिए हम जैनिज़्म को टॉप जैनिज़्म के टॉपिक को कवर करने की कोशिश करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जैनिज़्म की शुरुआत कैसे हुई है। तो दोस्तों जो डॉक्ट्रिन है जैना की, ये बुद्धिस्ट रिलीजन से भी बहुत ज़्यादा पुरानी है और जैनिज़्म की जो टीचिंग है या डॉक्ट्रिन है वो वैदिक रिलीजन की जितनी ही पुरानी है। ऋग्वेदा आपको पता है चार वेदों में से एक ऋग्वेद भी है और उस ऋग्वेद में दो तीर्थंकर के नाम भी मेंशन है, एक है ऋषभ, एक है अरिष्ठानेमी। ये दो जैन तीर्थंकर थे, इनके भी नाम इनमें मेंशन है। इसके अलावा दोस्तों विष्णु पुराण और भगवत पुराण भी डिस्क्राइब करता है ऋषभ के बारे में, जो कि आपको पता है एक तीर्थंकर हैं। और बताया गया है इस विष्णु पुराण और भगवत पुराण में कि ऋषभ जो थे वो नारायण के ही अवतार थे। ठीक है, आपको पता है जैन धर्म का कोई एक सिंगल फाउंडर नहीं है। ठीक है, it is commonly mistaken that Mahavira was the founder of Jainism, जो कि बिल्कुल ही गलत है। जैन, महावीर ने जैन धर्म का फाउंड नहीं करा था, बल्कि बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे तीर्थंकर हैं जिन्होंने धीरे धीरे करके जैन जैन धर्म को बढ़ाया था। लेकिन आप बोल सकते हो कि however he was the last Tirthankar. Obviously Mahavir जो थे लास्ट तीर्थंकर थे, ना कि इन्होंने जैन धर्म की फाउंडेशन रखी थी। जैनिज्म जो धर्म है प्रोमिनेंस में सिक्स्थ सेंचुरी में आया था, जब लॉर्ड महावीरा ने प्रोपोगेट करा था जैनिज्म के बारे में। ऑब्वियसली इसी वजह से महावीर लोग, महावीर का नाम काफ़ी लोगों को पता होता है, क्योंकि इन्होंने ज़्यादा जैन धर्म को बढ़ाने में मदद करी थी। जो शब्द है जैन, ये जीना या जैना से निकल कर आया है, जिसका मतलब होता है कंकरन। देखिए जैना का जो जैन धर्म है इसका मतलब ये होता है कि वो व्यक्ति जिसने अपने इंद्रियों पर सारा का सारा विजय प्राप्त कर ली हो। जैना मतलब अपने इंद्रियों पर सारी की सारी विजय प्राप्त कर ली हो। Jina is said to possess अबाधि जनान। अबाधि जनान मतलब होता है सुपर ह्यूमन कॉग्निशन और psychic power. All Tirthankars were Kshatriyas by birth. Obviously Jain धर्म में जितने भी तीर्थंकर रहे हैं, चाहे महावीरा हो या ऋषभ हो, ये सारे के सारे क्षत्रिय फैमिली से बिलोंग करते थे। और जैन धर्म का आपको पता है सिंबल होता है हैंड, ठीक है, हैंड होता है, और जिसके हैंड के बीच में आपको एक व्हील देखने को मिलेगा पाम के ऊपर, जो कि सिंबलाइज करता है अहिंसा जैन धर्म में। ऑब्वियसली आपको पता है जैन धर्म वाले लोग जो हैं अहिंसा को बहुत फॉलो करते हैं। There is a word ahimsa written in the middle of it. Obviously इसी हैंड वाले में, हैंड वाले में ही बीच में एक व्हील दिखेगी और व्हील के बीच में ही लिखा होगा अहिंसा। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन देख लीजिए।
जैन कम्युनिटी को लेकर। आपको पता है भारत में जैन कम्युनिटी जैन कम्युनिटी की पॉपुलेशन देखी जाए तो 4.5 मिलियन है और अगर परसेंटेज में बात करी जाए टोटल पॉपुलेशन का तो 0.36 परसेंट ज़ीरो पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट जो पॉपुलेशन है पूरे भारत की इतनी जैन है, ठीक है। 2011 के सेंसस के मुकाब हिसाब से देखा जाए तो ये सिक्स कम्युनिटी हैं जिनको नेशनल माइनॉरिटी का स्टेटस भी मिल रखा है। और कौन-कौन सी हैं जिनको माइनॉरिटी का स्टेटस मिल रखा है, जैसे कि मुस्लिम, क्रिश्चियन, सिख, बुद्धिस्ट, पारसीस। गुजरात और राजस्थान ये दो ऐसे राज्य हैं जहाँ पे आप, आपको सबसे ज़्यादा जैन कम्युनिटी की पॉपुलेशन देखने को मिल जाएगी। Teachings of Upanishads, an alternative to the system of sacrifice, were highly philosophical in nature, therefore not easily understood by all. ये तो आपको पता है भाई, जैन धर्म वालों, ये जैन जो धर्म है वो निकल कर क्यों आया, क्योंकि आपको पता है जो उस टाइम पे टीचिंग्स होती थी उपनिषद वगैरह की, ये बहुत ज़्यादा फिलोसफिकल इन नेचर होती थी, तो इसीलिए कॉमन लोगों के द्वारा समझ में नहीं आती थी, तो इसीलिए ये जैन धर्म निकल कर आया था। देखिए factors behind the rise of the Jainism, Jainism धर्म, धर्म कैसे उभर कर आया। तो आपको पता है वैदिक रिलीजन जो था उस टाइम पे बहुत ही ज़्यादा हाईली रिचुअलिस्टिक था। मैंने आपको लास्ट टाइम वैदिक रिलीजन के बारे में पढ़ाया भी था, ठीक है। और ये जो वैदिक वैदिक रिलीजन था ये सारे के सारे कॉमन लोगों के द्वारा एक्सेसिबल नहीं था, या साफ बात, साफ भाषा में बात करी जाए तो सारी की सारी कास्ट जो होती थी उस टाइम पे सबके लिए एक्सेसिबल नहीं था, ठीक है। तो हुआ क्या, जो अर्ली जैन्स थे इन्होंने अडॉप्ट करी प्राकृत लैंग्वेज जो कि कॉमन लोगों के द्वारा बोली जाती थी, ताकि जो जैन धर्म की टीचिंग है उनको टीच करा जा सके। और इन लोगों ने, शुरुआत के लोगों ने संस्कृत लैंग्वेज को डिस्कार्ड कर दिया था, ठीक है। आपको पता है उस टाइम पे संस्कृत लैंग्वेज ज़्यादातर ब्राह्मण्स के द्वारा बोली जाती थी। जैनिज्म ने ऑफर करा lower people an honourable place in the society. Obviously इन्होंने सभी लोगों के लिए प्राकृत लैंग्वेज में ही प्रचार करते थे और सारे लोगों को अपने धर्म के बारे में बताते थे, चाहे वो नीचा हो चाहे ऊंचा हो, ठीक है। Sacrificial ceremonies were also found to be too expensive. तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न था जिसकी वजह से जैन धर्म निकल कर आया, क्योंकि उस टाइम पे जो सेक्रीफिशियल सेरेमनीज करी जाती थी वो बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होती थी, तो कॉमन लोग नहीं कर पाते थे। तो ये भी बहुत बड़ा रीज़न था जिसकी वजह से जैन धर्म उभर कर आया। इसके अलावा एक और कारण था जिसकी वजह से जैन धर्म उभर कर आया, वो था जैन धर्म इक्वल स्टेटस देता था वुमेन को, है ना। उस टाइम पे वुमेन को वैदिक रिलीजन में वुमेन को ऊंचा स्टेटस या बराबर का दर्जा नहीं दिया जाता था। अब देख लेते हैं टीचिंग्स कौन कौन सी थी महावीरा की। यहाँ पे महावीरा की बात कर रहे हैं मेन, ठीक है। इन्होंने रिजेक्ट करा था authority of Vedas and Vedic rituals. तो ये इंपॉर्टेंट टीचिंग है, ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि यही टीचिंग जो है प्रीलिम्स में पूछी जाती हैं। तो पहला पूछा जाएगा कि क्या महावीरा ने वेदास की अथॉरिटी को और रिचुअलिस्टिक रिचुअल्स, वैदिक रिचुअल्स की अथॉरिटी को रिजेक्ट करा था? बिल्कुल रिजेक्ट करा था, ठीक है। क्या गॉड में विश्वास करते थे महावीरा? देख लीजिए, not believe in the existence of God, very very important, mark कर लीजिए। तो याद रखिए जो जैन कम्युनिटी है वो गॉड में विश्वास नहीं करती है, लेकिन ये लोग कर्म में विश्वास करते थे। <clears throat> और इस, ये भी विश्वास करते थे कि हमारी जो आत्मा होती है इसका ट्रांसमिशन होता है, इस पे विश्वास करते थे। तो याद रखिए सोल पे विश्वास करते थे। और ये जैन के जो कम्युनिटी लोग के लोग थे या महावीरा थे, ये इक्वलिटी पे विश्वास करते थे, लेकिन did not condemn the varna system. ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये आपसे प्रीलिम्स में कंफ्यूज कर देंगे कि क्या बोल देंगे कि जैन कम्युनिटी जो है वर्ण सिस्टम को क्या करती थी, कंडेम करती थी, तो बिल्कुल गलत हो जाएगा। ये लोगों ने वर्ण सिस्टम को कंडेम नहीं करा था, ठीक है। ये लोग इक्वलिटी की बात करते थे, लेकिन कभी भी इन्होंने वर्ण सिस्टम को कंडेम नहीं करा था। इन्होंने एडवोकेट करा था life of austerity and non violence, obviously non violence को फॉलो करते थे। Women had equal role to play and were not looked down upon. Man may be good और bad as per his action not by birth. Obviously ये इनका साफ साफ मानना था कि एक इंसान अच्छा बुरा हो सकता है उसके कर्मों के आधार पर, ना कि जन्म के आधार पर। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी हुई है। देर वर ट्वेंटी फोर तीर्थंकर्स, ये तो मैं बता ही चुका हूँ, चौबीस टीचर रहे हैं जैन धर्म में, तो ठीक है। ये चार, चार के तो नाम आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है। पहला, पहले तीर्थंकर का नाम आपको पता होना चाहिए, पहले तीर्थंकर थे ऋषभनाथ, या जिनको ऋषभदेव भी कहा जाता है। बाईसवें तीर्थंकर भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं क्योंकि इनका नाम मेंशन है, मैंने बताया था आ, किसमें, ऋग्वेद में। ये थे अरिष्ठा नेमी, ठीक है। इसके अलावा ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर का नाम याद कर लीजिए, ये है पार्श्वनाथ, बॉर्न इन वाराणसी। और चौबीसवें तीर्थंकर थे वर्धमान महावीर, इनका नाम तो आपको पता ही होगा। अब देख लेते हैं वर्धमान महावीर के बारे में, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट हैं, क्योंकि इन्होंने ज़्यादा जैन धर्म को प्रचार प्रसार करा था। तो वर्धमान महावीर का कार्यकाल देख लीजिए पाँच सौ उनतालीस से लेकर चार सौ सड़सठ बीसी तक है। इनका जन्म दोस्तों कुंदग्राम वैशाली के पास में हुआ था और ये बिलोंग करते थे नात्रिका क्लैन से, ठीक है। बुद्धा और महावीरा ये दोनों कंटेम्प्रेरीज थे। पेरेंट्स की बात करी जाए तो महावीर के जो पेरेंट्स थे, इनके पापा का नाम था सिद्धार्थ, ठीक है, और इनकी मामा, मम्मी का नाम था त्रिशला। तो याद कर लीजिए ये सिस्टर थी लिच्छवी चीफ चेटका की। वाइफ और डॉटर की बात की जाए तो इनकी वाइफ का नाम था यशोदा, इनकी डॉटर थी वो थी अनुजा, या जिसका नाम प्रियदर्शना भी कहा जाता है। इनके टीचर के बारे में बात की जाए तो इनके टीचर का नाम था अलार कामा और उद्राका रामपुत्रा। तो ये नाम याद कर लीजिए, इंपॉर्टेंट है, वाइफ पेरेंट्स के नाम इंपॉर्टेंट है। कैवल्य की बात करी जाए, कैवल्य मतलब होता है हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज। तो इन्होंने हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज कहाँ पाई थी? देखिए इन्होंने जो हाईएस्ट स्पिरिचुअल नॉलेज है या ज्ञान कहें हिंदी भाषा में, तो जो ज्ञान है इन्होंने 22 साल की उम्र में अचीव करा था साल ट्री के नीचे, ठीक है, जो कि पाया जाएगा रिम्बी का ग्रामा, ठीक है, on the bank of river Riju Rijupalika, ठीक है। उसके बाद they are called Mahavira. Obviously जब इन्होंने ज्ञान प्राप्त कर लिया उसके बाद इनका नाम पड़ गया महावीरा। महावीरा का मतलब होता है ब्रेव, जिना का मतलब होता है one who conquered his senses, और निग्रंथा का मतलब होता है free from all the bonds. तो ये सारे के सारे नाम इनको मिले। इसके अलावा अराहत, अराहत मतलब होता है ब्लेसेड वन, और केवालिन मतलब होता है परफेक्ट लर्न, ठीक है। तो ये सारे के सारे नाम इनको मिले थे।
फर्स्ट सरमन की बात करी जाए तो इन्होंने फर्स्ट सरमन अपना डिलीवर करा था on the Vipula peak at the Rajgir, जो जो कि बिहार में पड़ता है, टू हिज इलेवन डिसाइपल्स, ठीक है। इनके, इन्होंने ग्यारह डिसाइपल्स को अपना पहला लेक्चर डिलीवर करा था, जिनको नोन एज गांधाराज या गांधारवास। इनके पहले डिसाइपल्स के नाम याद कर लीजिए, इंद्रभूति गौतमा, ये फीमेल थी और ये इनकी पहली डिसाइपल थी। इनकी डेथ की बात करी जाए तो इनका मृत्यु दोस्तों बहत्तर साल की उम्र में हो गया था, five twenty seven B C at Pawapuri near Patna में ही। कुछ इंपॉर्टेंट सिंबल्स हैं, इनको भी, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। दोस्तों तीन तीर्थांकर हैं, इन तीनों तीर्थांकरों को सिंबल के ज़रिए दर्शाया जाता है और ये सिंबल्स याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। पहला है महावीर। महावीरा को दोस्तों लायन सिंबल से दर्शाया जाता है। ऋषभनाथ को दोस्तों बुल से और पार्श्वनाथ को दोस्तों दर्शाया जाता है हुडेड सरपेंट से। तो यही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन्हीं के बारे में पूछा जाता है, याद कर लीजिए। Mahavir lion, Rishabhnath symbol bull, Parshvanath symbol है हुडेड सरपेंट, ठीक है। <clears throat> अब बात करते हैं फिलॉसफी और टीचिंग्स ऑफ जैनिज्म, कौन कौन सी फिलॉसफी हैं और क्या क्या टीचिंग है जैन धर्म में। टेनेंट्स ऑफ जैनिज्म, देखिए ये बिलीव करते हैं गॉड में, बिलीव इन गॉड। देखिए Jainism recognise the existence of God but place them lower than Jina और महावीरा। ऑब्वियसली ये गॉड के एग्जिस्टेंस में विश्वास करते थे लेकिन जिना से लोअर रखते थे, मतलब ऊंचा कौन है, जिना ऊंचे हैं, ठीक है। It did not condemn the varna system, मैं बता ही चुका हूँ, लेकिन ये लोग इक्वालिटी की बात करते थे। Mahavira a person born in higher और lower varna is consequences of his sin. Obviously Mahavira बोलते थे कि अगर कोई व्यक्ति नीची जाति में पैदा हुआ है या ऊंची जाति में पैदा हुआ है, वो अपने कर्मों के कारण पैदा हुआ है, ठीक है। देखिए कॉन्सिक्वेंसेस ऑफ सिन, सिंस के एक्चुअली सिंस के वजह से पैदा हुआ है, और the virtues in the previous birth. Thus Jainism believes in the transmigration of the soul. Obviously transmigration of soul में विश्वास करते थे। थ्योरी ऑफ कर्मा, सिंपल सी बात कही जाए, थ्योरी ऑफ कर्मा में विश्वास करते थे। अगला है अनेकांतावाद। अनेकांतावाद क्या होता है दोस्तों? ये विश्वास करते थे, देखिए ये बोलते थे जैनिज्म धर्म वाले कि ट्रुथ जो है उसकी मल्टीपल डेफिनेशन हो सकती हैं, कोई एक फिक्स ट्रुथ नहीं है, है ना। कहीं आज आपको आज के वर्ल्ड में देख लीजिए, है ना, चाहे हिंदू, मुस्लिम, क्रिश्चियन, ईसाई, क्रिश्चियंस, बुद्धिज़्म, सिख, इनके अनुसार अलग-अलग, मतलब अलग-अलग, ये सारे रिलीजन क्या हैं, अलग-अलग तरीके हैं गॉड को जाने, गॉड तक जाने के, ठीक है। तो ऐसा ही ये अनेकांतवाद टीचिंग भी है। तो जैनिज्म जो लोग जो हैं इसी अनेकांतवाद टीचिंग में विश्वास करते थे, बोलते थे कि कोई भी अल्टीमेट ट्रुथ नहीं है, रियलिटी जो है वो कॉम्प्लेक्स है, कॉम्प्लेक्स है, इसीलिए मल्टीपल एस्पेक्ट हैं गॉड तक जाने के, है ना। गॉड को पाने के आप मल्टीपल तरीके अपना सकते हो। तो थ्योरी ऑफ प्लूरलिटी इसको कहा जाता है। It refers to the simultaneous acceptance of multiple diverse even contradictory view points पे भी विश्वास करते थे।
अगला है सेदावाड़ा, सेदावाड़ा, इसको समझते हैं ये क्या होता है। ये बोलते थे ऑल जजमेंट्स आर कंडीशनल, जितनी भी जजमेंट्स होती हैं वो कंडीशनल होती हैं, कुछ ना कुछ कंडीशन होती है, ठीक है। Holding good only in certain condition, और कुछ ही कंडीशंस ऐसी होती हैं जिनमें गुड छुपा होता है। सर्कमस्टांसेस और सेंसेस, सेदन, Syadvada literally means method of examining different probabilities, ठीक है, ये मतलब होता है। सेवन मोड्स ऑफ प्रोडिक्शन, जिसको सप्तभंगी, न्यायवादा कहा जाता है। फाइव डॉक्ट्रिन्स देख लेते हैं जैनिज्म की, और ये इंपॉर्टेंट डॉक्ट्रिन है, आपको पता होनी चाहिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। पहला तो आपको पता है ये अहिंसा में विश्वास करते थे। पहले चार टीचिंग थी, ठीक है, जिनको चतुर्थी कहा जाता था। तो अहिंसा, सत्या, अष्ट और अपरिग्रह। तो इनका मतलब तो आपको पता है, अहिंसा मतलब होता है do not injury, do not speak lie, do not steal और डू नॉट एक्वायर प्रॉपर्टी. तो पहले मेन ये चार टीचिंग थी, और फिर महावीर आए थे और इन्होंने एक और टीचिंग ऐड कर दी, वो थी, कर दी थी, वो थी ब्रह्मचार्य। यानी एक व्यक्ति को अगर आ, अपनी इंद्रियों पर यानी और अपने सोल को अच्छे से माइग्रेट करना है, आगे जाके अच्छा जीवन व्यतीत करना है, तो उसको ब्रह्मचार्य का भी पालन करना चाहिए। It mainly aims at attainment of liberation for which no ritual is required. Three jewels की भी बात करते थे, तीन रत्न हिंदी में कहा जाता है, तीन रत्न के बारे में भी जैन तीर्थंकर्स बात करते थे। कौन कौन सी? तो तीन रत्न हैं, पहला है राइट फेथ, दूसरा है राइट नॉलेज और तीसरा है राइट एक्शन, ठीक है। The two elements of the world, तो ये बोलते थे जो दुनिया है, संसार है, उसके दो एलिमेंट्स हैं, पहला है जीवा और दूसरा है आत्मा। जीवा तो मतलब सिंपल सा मतलब है कि जो कॉन्शियस है, और आत्मा का मतलब है जो अनकॉन्शियस है, ठीक है। तो ये दो एलिमेंट्स हैं दुनिया के। थ्री सोर्सेस ऑफ नॉलेज की भी बात करते थे जैन लोग कि आप नॉलेज कहाँ से प्राप्त कर सकते हो। तो इन्होंने बोला प्रत्यक्ष नॉलेज होता है, डायरेक्ट नॉलेज प्राप्त कर लो। दूसरा होता है अनुमान के जरिए नॉलेज प्राप्त कर लो, और तीसरा है सेइंग ऑफ तीर्थंकर्स, मतलब जो तीर्थंकर लोग जो भाषण दे रहे हैं, लेक्चर दे रहे हैं, उसके जरिए आप नॉलेज प्राप्त कर सकते हो। ये तीन तरीके हैं। फाइव टाइप्स ऑफ नॉलेज की भी बात करी थी इन्होंने। पहला मति ज्ञान यानी perception through activity of senses, sense organs. दूसरा है श्रुता ज्ञान मतलब नॉलेज रिवील्ड बाय स्क्रिप्चर्स। अगला है आवादी ज्ञान की बात, ज्ञान की भी बात करते थे यानी क्लियरवॉयट परसेप्शन। और अगला है मानव पर्यान ज्ञान ज्ञान की भी बात करते थे यानी टेलीपैथिक नॉलेज। और अगला है केवल ज्ञान यानी टेम्पोरल नॉलेज। तो ये फाइव टाइप्स ऑफ नॉलेज की बात करते थे। जैन की, जैन का मेटाफिजिक्स भी जान लेते हैं। तो जैन का मेटाफिजिक्स था निर्जना मतलब डिस्ट्रक्शन ऑफ कर्मा। दूसरा था इन, देखिए इन टर्म्स का नाम पता होना चाहिए, टर्म्स का मीनिंग पता होना चाहिए, इतना बहुत इनफ है। दूसरा है मोक्षा मतलब complete deliverance from the karma. तीसरा है जीवा यानी लिविंग मैटर और या सोल। अगला है अजीवा नॉन लिविंग मैटर, और अगला है पाप, ठीक है। ये जैन मेटाफिजिक्स थी। इसके अलावा पुण्य action which led to good karma, असर्व यानी फ्लो ऑफ कर्मा, संवारा मतलब impediment of flow of karma. अगला है बंध यानी bondage of soul to karma, ठीक है।
एक और है, वो है अनुव्रता। अनुव्रता क्या होता है दोस्तों? अनुव्रता मीन्स लेसर वोस, है ना। देखिए आपको पता है जैन धर्म की अभी मैंने बताया ना, ये पांच कस्में खाते थे कि ब्रह्मचार्य पालन करना, कभी चोरी नहीं करना, संपत्ति इकट्ठी नहीं करना, ये कसम खाते थे। लेकिन जो लोग फैमिली बिताते थे, फैमिली के साथ रहते थे, जिनकी शादीशुदा होती थी, तो जैन धर्म उन वाले लोग, जैन मतलब जैन के जो तीर्थंकर थे, उनको बोलते थे कि आप इतनी तगड़ी तगड़ी कसम मत लेना, क्योंकि इतनी तगड़ी कसम लोगे जो हम लोग फॉलो करते हैं तो आप अपना फैमिली जीवन नहीं चला पाओगे। तो इसलिए बोलते थे आप अनुव्रता को फॉलो करिए, मतलब लेसर छोटी कस्मों को खाइए, which lay which Jain lay people take as a kind of parallel to the great vows of ascetic. Obviously जो ब्रह्मचार्य की होती थी, जो जैन धर्म वाले जो तीर्थंकर लेते थे, वो कस्में नहीं लेनी, थोड़ा उसी का लेसर वोज लेनी है, मतलब थोड़ी सस्ती आप कह सकते हो, जो जिसमें आप, आप आम जीवन भी चला सको। देखिए, they are apply to the practice of daily life. The five great vows apply only to ascetics in Jainism and their place are five minor vows for the householders. Obviously जो भी हाउस होल्डर्स लोग हैं, जो अपनी फैमिली, पत्नी है, बीवी है, बच्चे हैं, तो उनके लिए पांच लेसर वोस इन्होंने उपजाऊ करी थी एक तरीके से, तो उनका ही नाम रखा इन्होंने अनुव्रता। The five minor vows in Jainism are model after the great vows but differ in the degree. Obviously differ करती हैं डिग्री में, and they are less demanding और restricted than the same great vows for ascetic. अगला है सेक्ट्स स्कूल ऑफ जैनिज्म। देख लेती हैं इसके बारे में भी दोस्तों, सेक्ट्स या स्कूल्स ऑफ जैनिज्म कौन कौन से हैं। Jain order has been divided into two major sects. आपको पता ही होगा, एक तो दिगंबर में और एक श्वेतांबर में, ठीक है। ये डिवीजन कब हुआ था दोस्तों, आपको पता होना चाहिए। मगधा में ना एक बार क्या हुआ था, फेमाइन आ गया था, यानी सूखा आ गया था, ठीक है। पहले जैन धर्म यहीं पे था मगधा के पास, तो यहाँ पे सूखा आ गया था, जिसकी वजह से जो जैन धर्म है वो दो भागों में डिवाइड हो गया। देखिए, which compelled a group led by Bhadrabahu to move south. Obviously अब यहाँ पे बहुत ज़्यादा सूखा पड़ गया था, तो भद्रबाहु एक जैन की कम्युनिटी को लेकर साउथ इंडिया में चले गए, ठीक है, इस बारह साल के फेमाइन में। और जो ग्रुप गया साउथ में भद्रबाहु के साथ, देखिए, the group in the South India stuck to the strict practices, while the group in the Magadha adopted a more lax attitude and started wearing the white cloth. Obviously यहाँ पे सूखा पड़ रखा था मगधा के टाइम पे, तो ये लोग जो हैं थोड़ा सा अपने आप को, जो रूल्स थे उनको थोड़ा सा फ्लेक्सिबल बना दिया। और पहले ये लोग कपड़े वपड़े भी नहीं पहनते थे, लेकिन फिर क्या पहनने लगे, वाइट क्लोथ पहनने लग गए। वहीं जो भद्रबाहु के साथ ग्रुप साउथ इंडिया में गया था, वो तो उन्होंने अपनी स्ट्रिक्ट प्रैक्टिसेस को जारी रखा, यानी क्लोथ नहीं पहनना, सारे जो स्ट्रिक्ट प्रैक्टिसेस हैं वो करने लगे, ठीक है। जब ये फेमाइन ख़त्म हो गया, when the southern group came back to Magadha, the change practice led to the division of Jainism into the two sects. Obviously यहाँ के लोग वाइट पहनने लगे कपड़े, तो इसकी वजह से क्या हुआ, जैन धर्म जो है श्वेतांबर और दिगंबर में बदल गया। दिगंबर मतलब होता है वो लोग जो नंगे घूमते हैं, श्वेतांबर मतलब जो वाइट कपड़े पहनते हैं, आपको पता होगा। दिगंबर के बारे में जान लीजिए। Monks of this sect believe in the complete nudity. Obviously नंगेपन में विश्वास करते हैं, लेकिन फीमेल मॉन्क्स जो है वो कपड़े पहन सकती हैं, ठीक है, याद रखिए।
Follow all five vows obviously Digambar लोग जो हैं पांचों कस्मों को पूरा करते हैं, जैसे कि सत्य, अहिंसा, अष्ट, अपरिग्रह और ब्रह्मचार्य। बिलीव करते हैं कि वुमेन जो हैं वो लिबरेशन को अचीव नहीं कर सकती हैं, वुमेन के पास बंदिशें हैं क्योंकि वो कपड़े वपड़े पहनती हैं। इसके अलावा earliest record of Digambara beliefs in is beliefs is contained in the Prakrit Sutta Sutta Pahuda and Kunda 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 Kunda. तो इसमें आपको दोस्तों दिगंबर के जो है रिकॉर्ड्स मिल जाएंगे, दिगंबर के बिलीफ्स के रिकॉर्ड मिल जाएंगे। इसके अलावा monasticism rules are more rigid under Digambar school. Obviously जो मोनास्टिसिज्म के रूल्स जो हैं, या आप कह लीजिए मोनास्ट्री होती है जो इनकी, वहाँ पे जो रूल्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा क्या होते हैं, रिजिड होते हैं, ठीक है। भद्रबाहु दोस्तों फाउंडर माने जाते हैं दिगंबर सेक्टर के, अभी मैंने बताया। मेजर सबसेक्ट्स भी आते हैं दिगंबर के अंतर्गत ही, जैसे कि मूला संघ आता है, बिसा पंथ, तेरा पंथ, तेरा तेरान पंथा और समाया पंथा, ये सारे के सारे सब सेक्ट्स हैं इसी दिगंबर के अंतर्गत। और कुछ माइनर सब सेक्ट्स भी हैं जैसे कि गुमा न पंथा, टोटा पंथा। तो यही याद कर लीजिए सब सेक्ट्स, क्योंकि पूछा जा सकता है कि बताओ ये सब सेक्ट्स श्वेतांबर के अंदर आते हैं या दिगंबर के अंदर आते हैं। अब जान लेते हैं श्वेतांबर के बारे में। तो ऑब्वियसली ये वाइट क्लोथ पहनते हैं और ये फॉलो करते हैं चार वोज को ही, एक्सेप्ट ब्रह्मचार्य, तो ब्रह्मचार्य को फॉलो नहीं करते हैं। ये बिलीव करते हैं वुमेन भी जो है लिबरेशन अचीव कर सकती हैं। बिलीव करते हैं तीर्थंकर्स कैन बी मैन और वुमेन दोनों भी हो सकते हैं। Shwetambar tradition of Jainism indicates the five eternal substance in the existence, जैसे कि सोल में विश्वास करते हैं, मैटर, ठीक है, स्पेस, मोशन और रेस्ट, ठीक है। Unlike Digambar which add the six eternal substance time, तो ऑब्वियसली दिगंबर्स लोग जो है टोटल सिक्स में विश्वास करते हैं, ठीक है, सिक्स इटर्नल सब्सटेंस में विश्वास करते हैं, लेकिन श्वेतांबर जो है पांच में विश्वास करते हैं। Sthulabhadra was an exponent of this sect, obviously जो स्थलभद्र है वो एक तरीके से फाउंडर माने जाते हैं श्वेतांबर सेक्ट के। मेजर सब सेक्ट्स देख लीजिए, जैसे कि मूर्ति पूज्य क्या है, देरावासी भी जिसको कहा जाता है, इसके अलावा स्थानकवासी या अभी है, इसके अलावा तेरापंथी भी हैं। अगला है आजीविकास, इनके बारे में जान लेते हैं। आजीविकास क्या होता है। द आजीविकास और followers of the way of life. आजीविका समझ गया ना दोस्तों, समझ गया ना दोस्तों क्या होता है आजीविका, मतलब वो लोग जो फॉलो करते हैं वे ऑफ लाइफ को। Were an ascetic under the under that started at a time of Buddha and Mahavira and lasted until the fourteen century तक ये लोग लास्ट करे थे। Makkhali Gosala left Mahavira to found the sect of Ajivikas. तो याद रखिए मक्खाली गोसाला ने महावीरा को छोड़ दिया था ताकि फाउंड कर सकें सेक्ट ऑफ आजीविकास, यानी प्री डिटर्मिनिज्म और नियति, ठीक है। No human effort could have any effect against niyati and therefore karma is fallacy. तो इन्होंने कर्मा को एक तरीके से नकार दिया था। इन्होंने बोला था नियति के आगे जो नियति है उसके आगे हमारे कर्म भी विफल हो जाएंगे, तो कर्म करने का फ़ायदा नहीं है, मतलब मेन जो है नियति है, अगर आपके नियति में लिखा है ऐसा होगा तो होगा ही होगा। कुछ अदर सेक्ट्स के बारे में बात कर लेते हैं। तो आजीविका का I hope मतलब समझ में आ गया होगा। अदर सेक्ट्स भी जान लेते हैं। पहला है उच्छे डीवीडी, मतलब क्या है, इसके जो प्रमोटर थे वो अजीता केश कंबाली थी, इन्होंने इसकी शुरुआत करी थी और इनके अनुसार, यानी उच्चे डीवीडी के अनुसार <laughs> डीवीडी बोल रहा हूँ, समझ जाइए दोस्तों। According to him everything is destroyed after death. तो इनका साफ साफ मानना था भाई कर्म वर्म मत करो, एक बार आपकी डेथ हो गई ना उसके बाद सब कुछ खत्म हो जाता है, सोल वोल कुछ नहीं बचता, ठीक है। इसके अलावा अक्रियावाद, ये क्या है? इनके अनुसार दोस्तों देखिए, according to this view promoted by Puran Kashyap, तो पुराण कश्यप ने ये व्यू प्रमोट करा था और इसके अनुसार अक्रियावाद के अनुसार there is no fruit of good और bad deeds of human being. Obviously चाहे अच्छा कर्म करो चाहे बुरा कर्म करो कोई फल नहीं मिलेगा, अक्रियावाद ऐसा विश्वास करते थे। अगला है नित्यवाद। इसका प्रमोशन दोस्तों पकुड़ा पकुधा कचा कचायना कचायना कचायन ने किया था, पकुड़ा कचायन ने, ठीक है। इन्होंने बोला he told only seven elements such as earth, water, fire, air, happiness, sorrow and soul, these elements do not interact with one another. तो साफ साफ बोला था इन्होंने। इसके अलावा आता है संदेहवाद। संदेहवाद को प्रमोट करा था संजय बेलुटा पुत्र ने, ठीक है। इन्होंने बोला he neither accepted any opinion non denied any opinion. तो ये लोग इस पर बोलते थे कि ना तो हम कोई ओपिनियन ओपिनियन को एक्सेप्ट करते हैं ना ही कोई डिनाई करते हैं। अगला है Sthanakvasi. It is a sect of Shwetambar Jainism founded by the merchant name Lavaji. इन्होंने फाउंड करा था 1653 एडी में। It believes that idol worship is not essential in the path of soul purification and attainment of nirvana. तो ऑब्वियसली मूर्ति पूजा करने की जरूरत नहीं है अगर आपको अटेनमेंट पाना है, मोक्ष पाना है। Shwetambars who are not Sthanakvasins are mostly part of the Murti Puja sect. Obviously जो श्वेतांबर्स जो कि स्थानक वासिन नहीं है वो मोस्टली पार्ट होते हैं मूर्ति पूजा सेक्ट्स के, ठीक है। अब जान लेते हैं important terms related to Jainism. कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जैन धर्म से रिलेटेड, ये आपको पता होना चाहिए। पहला टर्म है असराव। असराव का मतलब होता है inflow of karmas to the soul, मतलब inflows of the karmas to the soul that occurs at every second in the life. मतलब जो आप कर्म करते हो उसका फल जो है आपकी आत्मा को भुगत का भुगतना पड़ता है, ऐसा है असर असरवा का मीनिंग, ठीक है। अगला है श्रमाना। श्रमाना मतलब होता है seekers who one who performs act of austerity या एसेटिक, यानी जो बाबा बन जाता है, संन्यासी बन जाता है, श्रमाना कहा जाता है, ठीक है। अगला है समवारा। समवारा मतलब होता है stopping the influx of the material karmas into the soul consciousness. Obviously जो आपका मटीरियल कर्मा है उसके प्रभाव आपके सोल कॉन्शियस तक ना पहुँचे, ठीक है, उसको स्टॉप करना संवारा का, का मतलब होता है। अगला है निर्जरा। निर्जरा का आपने तेरे नाम में भी नाम सुना होगा। देखिए निर्जरा मतलब होता है शेडिंग और removal of accumulated karmas from the आत्मा।
Essential for breaking free from the samsara, the cycle of birth and rebirth by achieving moksha या लिबरेशन। तो दोस्तों निर्जरा का सिंपल सा मतलब होता है कि भाई जो व्यक्ति अपने आप को बर्थ और डेथ के इस बंधन से पाना चाहते हैं, वो दोस्तों जो भी आ, कर्म के ज़रिए पाप उन्होंने इकट्ठा करे हैं उसका पश्चाताप करेंगे, ठीक है। और पश्चाताप कैसे करेंगे? ऑब्वियसली तपस्या वपस्या करके, तो उसी को कहा जाता है निर्जरा। ये सिंपल सा मीनिंग होता है। अगला है साले खाना। साले खाना मतलब क्या होता है? सल्ले खाना भी कहा जाता है इसको। It is the religious practice of voluntarily fasting to death by gradually reducing the intake of the food और लिक्विड्स, ऑल्सो कॉल्ड संथारा। तो इसको संथारा भी कहा जाता है। सिंपल सा मतलब है कि भाई जो लोग मृत्यु को प्राप्त करने के लिए धीरे धीरे खाना खाना बंद कर देते हैं, लिक्विड लेना बंद कर देते हैं, इसको कहा जाता है सल्ले खाना, ठीक है। अगला है कैवल्य, मतलब इसको दोस्तों केवला जनान के नाम से भी जाना जाता है। मतलब है इसका है omniscience in Jainism. It is रफली ट्रांसलेटेड एज कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग या सुप्रीम विजडम। ऑब्वियसली जिस व्यक्ति के पास सुप्रीम विजडम आ जाती है उसको कैवल्य कहा जाता है। अगला है प्रतिक्रमण या पोसाधा। इसका मतलब क्या है? It is a process during which Jains repent for their sins during their daily life and remind themselves not to repeat them. Obviously ये ऐसी प्रैक्टिस है, प्रतिकर्मा पोसादा मतलब अपने आप को रिवाइंड कर देना कि ये मैंने सिन करा है और उसके लिए रिपेंट करना डेली लाइफ में। और ये कैसे करते हैं? देखिए, by fasting, by Jain member और on full moon and new moon day. इसके अलावा थेरावल्ली, थेरावल्ली क्या है? The second section of Jaina Kalpasutra contains a list of schools. इसके अलावा अजना न, अजनानवादा क्या है? Jain doctrine of agnosticism, agnosticism. The text, the Jain text mention sixty three, sixty seven kinds of Ajnavada. इसके अलावा महाव्रतास क्या है? Five principles observe by Jain monks मैं बता ही चुका हूँ। सिद्धा क्या है? फुली लिबरेटेड। जीवा क्या है? सोल। गुना स्थाना क्या है? स्टेज ऑफ प्योरिफिकेशन। अगले, अगला है बासदिस, क्या है? बासदिस है दोस्तों, <clears throat> बसादिस भी कहा जाता है, जैन मोनेस्टिक इस्टेब्लिशमेंट। इसके अलावा गुना है क्वालिटी, ठीक है। ये सारे के सारे टर्म्स के मीनिंग हम लोगों ने समझ लिए। अगला है जैन की काउंसिल्स। तो दो इंपॉर्टेंट काउंसिल हैं, इन दोनों के बारे में आपको पता होनी चाहिए। पहले जो काउंसिल हुई थी थ्री हंड्रेड बीसी में हुई थी, वेन्यू था पाटलिपुत्र, चेयरपर्सन थे स्थलभाऊ और पेट्रोनेज दी थी चंद्रगुप्त मौर्य ने, ठीक है। आउटकम क्या निकले? देखिए, कंपाइलेशन हुआ था ट्वेल्व अंगास का ताकि रिप्लेस किया जा सके चौदह पूर्वास को। सेकंड जो काउंसिल हुई थी वो वल्लाभी पे हुई थी और इसके चेयरपर्सन थे वो थे देवार देवार्दिगिनी, ठीक है, देवार्दगनी। इसके अलावा फाइनल कंपाइलेशन हुआ था ट्वेल्व अंगाज और बारह उपंगा का।
अगला है रॉयल पेट्रोनेस ऑफ जैनिज्म। कौन कौन से राजा महाराजा थे जिन्होंने जैन धर्म को पनाह दी थी? जैसे कि नॉर्थ इंडिया में बात करी जाए तो बिंबिसार, अजातशत्रु, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसारा, हर्षवर्धन, बिंदुसारा, खारवेला, उद्यान प्रद्योत, ये ठीक है, सारे के सारे नॉर्थ इंडिया के राजा थे। साउथ इंडिया में देखा जाए तो Kadamba dynasty, Ganga dynasty, Amoghavarsha dynasty जिसको राष्ट्रकूट डायनेस्टी भी कहा जाता है, कुमारपाला डायनेस्टी जिसको चालुक्य डायनेस्टी भी कहा कहा जाता है। इन सारे राजाओं ने पेट्रोनेज दी थी। इंपॉर्टेंट जैन लिटरेचर के बारे में भी जान लेते हैं, कौन कौन सी जैन में जैन धर्म में इंपॉर्टेंट लिटरेचर है, ठीक है। ट्रेडिशनली देखा जाए तो ओरिजिनल डॉक्ट्रिन जो थी जैनिज्म की, ये कंटेंट थी in the scripture called Purva. तो ऑब्वियसली पूर्वा जो स्क्रिप्चर थे उनमें जैनिज्म की डॉक्ट्रिन थी शुरुआत में, ठीक है। देर वर फोर्टीन पूर्वा, जिसके बारे में अभी मैंने बताया भी था, बाद में बारह क्या डेवलप करे गए थे, ये देखिए मैंने भी आपको बताया, बारह अंगाज डेवलप करे गए थे इन चौदह पूर्वास की जगह पे, ठीक है। There were fourteen Purva Purva Jain literature is mainly written in the Prakrit language, ये तो मैं बता ही चुका हूँ। These Agamas are further divided into Angas, Mulasutra, Upangas, Prakiranaka Sutra, इसके अलावा छेदा सूत्र एंड उलिका सूत्र। तो ये सारे के सारे आप कह सकते हो ये वो बुक्स हैं जिनमें जैन की फिलोसफीज मेंशन है। कल्प सूत्र के बारे में जान लेते हैं। इसको लिखा था भद्रबाहु ने। ये कंटेन करता है बायोग्राफीज ऑफ जैन तीर्थंकर, जितने भी जैन तीर्थंकर रहे हैं उनकी बायोग्राफी इस कल्प सूत्र में मिल जाएगा। अगला है अगाम या कैनोनिकल लिटरेचर भी कहा जाता है, जिसको अगाम सूत्र भी कहा जाता है। अगाम का मतलब होता है what has come down to us और ट्रेडिशन, ठीक है। तो अगाम का सिंपल सा मतलब होता है tradition. Literature consist of many text which are the sacred books of the Jain religion. They are written in Ardh Magadhi. तो अर्ध मगधी भाषा है, इसमें लिखे हुए हैं। और अर्ध मगधी क्या है दोस्तों? ये प्राकृतिक लैंग्वेज का ही फॉर्म है। The canonical Jain literature is claim to have started from the Adinath, यानी ऋषभनाथ से शुरुआत हुई थी इसकी, जो फर्स्ट तीर्थंकर थे, ठीक है। अगला है नॉन अगाम लिटरेचर। इसमें कंसिस्ट होती है कमेंट्री। कमेंट्री किससे दोस्तों? अगाम जो लिटरेचर है ना, उसी को लेकर कमेंट्री है, ठीक है। Commentary and explanation of Agami literature, Agama literature and independent works compiled by ascetic and scholars के द्वारा ये कमेंट्रीज कंपाइल करी गई हैं। तो ये एक सिंपल सा बात, बात है। They are written partly in Prakrit dialects such as Maharashtra Maharashtri, इसके अलावा पार्टली इन संस्कृत भाषा में भी लिखी गई हैं, ठीक है। आगे समझते हैं eight auspicious symbols under Jainism. तो आठ ऑस्पिशियस सिंबल माने जाते हैं जैन धर्म में, इसके बारे में भी पता होना चाहिए। पहला है स्वास्तिक। स्वास्तिक का तो आपने सिंबल देखा ही होगा, इसे कहते हैं स्वास्तिक का सिंबल, ठीक है। ये सिग्निफाइज करता है peace, wellbeing of the humans. इसके अलावा नंद्यवर्त, ये क्या है? It is a large swastika with with nine end points, तो ये होता है लार्ज स्वास्तिक है। इसके अलावा भद्रसाना, ये क्या है? A throne which is said to be sanctified by the Jain feet. Obviously ये एक ऐसा थ्रोन है जिसको पवित्र करा गया है जैन के कदमों के द्वारा, ठीक है, जैनास फीट के द्वारा। अगला है श्रीवास्ता, ये क्या है? A mark which manifested on the Jaina's chest and signified his pure soul. Obviously ये एक ऐसा मार्क है जो जैन के चेस्ट पर है और सिग्निफाई करता है प्योर सोल को। अगला है दर्पण, ये मिरर है जो कि रिफ्लेक्ट करता है इनर सेल्फ को। अगला है मीना युगाला, ये क्या है? A couple of fish which signifies the conquest over sexual urges. अगला है वर्धमानका, ये क्या है? A shallow dish used as a lamp which shows increase in the wealth and due and merit. अगला है कलश, कलश क्या है? A pot filled with pure water signifying water. ठीक है, अब जान लेते हैं कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन, कंपैरिजन कर लेते हैं जैन धर्म और बुद्धिज्म धर्म के बारे में। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है, मैं बोल रहा हूँ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तो इंपॉर्टेंट है। जैन धर्म और बुद्ध धर्म में क्या कंपैरिजन है ये पूछा जाता है। तो जैन धर्म जो है रिकॉग्नाइज करते थे एग्जिस्टेंस ऑफ गॉड, लेकिन बुद्धिज्म धर्म वाले रिकॉग्नाइज नहीं करते थे गॉड को कि गॉड है ही नहीं। जैन धर्म वाले ने कंडेम नहीं करा था वर्ण सिस्टम को, ठीक है, लेकिन बुद्धिज्म जो धर्म था इन्होंने कंडेम करा था वर्ण सिस्टम को। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट डिफरेंस है, आपको पता होना चाहिए। और देख लेते हैं यहाँ पे, Jainism believed in the transmigration of soul. Obviously transmigration soul में विश्वास करते थे, यानी दोबारा पुनर्जन्म में विश्वास करते थे जैन धर्म वाले। ठीक है, बुद्धिज्म लोग जो है ये पुनर्जन्म में विश्वास नहीं करते। Buddhism describes middle path while Jainism advocate its the followers to live the complete austerity. Obviously Buddhism जो धर्म है वो मिडल पाथ पे विश्वास करते थे और ये जैन धर्म वाले एक्सट्रीम पाथ की बात करते थे। जैन के आर्किटेक्चर के बारे में जान लेते हैं, जैन धर्म से जुड़े हुए कौन-कौन से आर्किटेक्चर हैं। पहला है माना स्तंभा, ये क्या है? It is found in the front side of the temple having religious importance. तो obviously front side of the temple में पाया जाता है और इसका रिलीजियस इंपॉर्टेंट है। With an ornamental pillar structure carrying the image of the Tirthankar on the top and on all four cardinal direction. ठीक है, अगला है बसादिस। बता-, बसादिस क्या है? जैन मोनास्टिक इस्टेब्लिशमेंट और टेम्पल्स इन द कर्नाटका। तो ये जैन की मोनास्टिक है, सिंपल सा मतलब है बसादिक्स। इसके अलावा और देख लीजिए लायाना या गुम्फास, या जिसको हिंदी में, अ, इंग्लिश में केव्स कहा जाता है, हिंदी में गुफास कहा जाता है। जैसे कि कौन-कौन सी केव्स हैं जहाँ पे आपको जैन धर्म के बारे में मिलेगा, जैसे कि एलोरा केव्स, केव नंबर 30 से लेकर 35 जो कि महाराष्ट्र में पाई जाती है एलोरा केव, यहाँ पे आपको जैन धर्म के बहुत सारे निशान मिल जाएंगे। मांगी तुंगा केव्स ये भी महाराष्ट्र में है। गजपंथा केव ये महाराष्ट्र में है। उदयगिरी खंदागिरी केव्स ये उड़ीसा में है। हा, हाथी गुफा केव्स ये भी उड़ीसा में है। सित्तानावासी केव ये तमिलनाडु में है। यहाँ आपको जैन धर्म से रिलेटेड एविडेंस दिख जाएंगे। इसके अलावा स्टैचूज़ की बात करी जाए तो गोमातेश्वर या बाहुबली स्टैचू भी कहा जाता है। इसके, इस पे तो हर साल दूध भी बहुत चढ़ाया जाता है, ये कर्नाटका में पाया जाएगा। इसके अलावा स्टैचू ऑफ अहिंसा ऋषभनाथ का है और ये मुंगी तुंगी हिल्स महाराष्ट्र में मिलेगा। जैनालय यानी टेम्पल्स भी हिंदी में इंग्लिश में कहा जाता है, जैनालय के बारे में जान लेते हैं।
दिलवारा टेंपल माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। गिरनार पालीताना टेंपल ये गुजरात में है। मुक्तागिरी टेंपल ये महाराष्ट्र में है। आप देख लेते हैं जैन धर्म का स्प्रेड कैसे हुआ, यानी प्रचार प्रसार कैसे हुआ। Through Sangha it consist women and man. Obviously एक संघ के ज़रिए जिसमें मैन और वुमेन दोनों आते हैं, इसके ज़रिए जैन धर्म का प्रचार प्रसार हुआ। Under the patronage of Chandragupta Maurya, मैंने बताया चंद्रगुप्त मौर्य के दौरान ही पहली काउंसिल भी इनकी गठित करी गई थी, ठीक है। Under the patronage of Chandragupta Maurya, Kharavela of Kalinga and the royal dynasties of South India such as Ganges, uh, Ganges, uh, Kadambas, Chalukyas and Rashtrakuta, इन सब लोगों ने जैन धर्म को पनाह दी थी और इन सब राजाओं के अंतर्गत जैन धर्म फैला था। इसके अलावा when Bhadrabahu Guru of Chandragupta Maurya, ये गुरु थे चंद्रगुप्त मौर्य के, भद्रबाहु नाम पता होना चाहिए। Left for South India, Sthala Bahu remained in the north with his followers. Obviously तो नॉर्थ इंडिया में स्थल बाहु ने प्रचार प्रसार करा, साउथ इंडिया में भद्रबाहु ने। Chandragupta Maurya he himself became a Jaina, ये तो आपको पता ही है ना, चंद्रगुप्त मौर्य की आपने स्टोरी सुन रखी होगी। ये खुद एक जैना बन गए थे, यानी ये एक बाबा बन गए थे और इन्होंने स्पेंड करा था his last year in Karnataka, ठीक है। अगला है कंट्रीब्यूशन ऑफ जैनिज्म। जैन धर्म ने क्या क्या कंट्रीब्यूशन दिया। ऑब्वियसली इन्होंने नॉन वायलेंस को प्रचार प्रसार करा, इन्होंने प्राकृत लैंग्वेज और कन्नड़ लैंग्वेज को, कन्नड़ लैंग्वेज भाषाओं को प्रचार बहुत बढ़ाया था। वर्धमान महावीर ने प्रीच प्रीच करा था अर्ध मगधी, ठीक है। ये जो लैंग्वेज है मैं बता चुका हूँ, ये प्राकृत लैंग्वेज का ही पार्ट है, लैंग्वेज ऑफ कॉमन मैन भी कहा जाता है। इंट्रोड्यूस्ड न्यू फिलोसफी, जिसको स्यातवाद भी कहा जाता है, ये न्यू फिलोसफी भी इंट्रोड्यूस करी थी जैन धर्म ने। इसके अलावा आर्ट एंड आर्किटेक्चर में देख लीजिए, स्टैचू ऑफ गोमातेश्वर बनाया था। इसके अलावा temples of Khajuraho and Abu, tiger cave of Udayagiri, Indra Sabha of Ellora, ये सब कुछ आर्ट एंड आर्किटेक्चर में भी प्रमोट करा है। Jainism contributed to the growth of trading community. Obviously इन्होंने ट्रेडिंग कम्युनिटी, आज के टाइम पे भी आप देखेंगे ना, काफ़ी बड़ी ट्रेडिंग कम्युनिटी जो गुजरात में रहती है, ये जैन धर्म से रिलेटेड कर रिलेट करती है। अगला है तीर्थंकराज एंड their symbols. कौन कौन से तीर्थारंग तीर्थंकराज थे उन, और उनके क्या क्या सिंबल्स थे। मैंने आपको बताया था ऊपर तीन तीर्थंकराज के सिंबल याद कर लीजिए, सारों के सारे सारे के सारे तीर्थंकरों के सिंबल आपको याद भी नहीं होंगे। तो पहला याद कर लीजिए ऋषभनाथ, इनका था बुल, मैं बता चुका हूँ। पार्श्वनाथ का याद कर लीजिए, मैंने हाईलाइट कर रखा था हुडेड सरपेंट, और महावीरा का याद कर लीजिए लायन। ये तीन इंपॉर्टेंट है और सारे के सारे आप याद भी नहीं कर पाएंगे। अगर आपको याद करना है तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, और अगर आप याद कर सकते हैं तो याद कर लीजिए, लेकिन तीन का याद कर लीजिए, मैं तो बोलूँगा। कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन रह गई है, यहाँ पे देख लीजिए। महावीरास डिसाइपल्स, तो महावीरा के डिसाइपल्स के नाम लिखे हुए हैं। इतने सारे डिसाइपल्स आप याद नहीं कर पाएंगे, लेकिन फिर भी मैं बोलूँगा आप बस एक बार देख लीजिए। मैं विश्वास करता हूँ कि आप इतने नाम याद नहीं कर सकते क्योंकि ये बहुत ही डिफिकल्ट है, ठीक है, फिर भी आप देख लीजिए। तो दोस्तों ये था आज का लेक्चर, और आज के लेक्चर के ज़रिए हम जैन हमने जैनिज़्म धर्म के बारे में पूरा पढ़ लिया। अगले लेक्चर के ज़रिए हम बुद्धिज़्म जैन जो धर्म है इसके बारे में स्टडी करेंगे। अगर आपको ये लेक्चर पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.